Hello student, मैं Shankar Kumar, स्वागत आप सभी का जादूगर math में। class 10th वाले सबका सामाजिक विज्ञान यानी 26 July से आप लोगों का एग्जाम है। ये question paper आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हूबहू क्वेश्चन आपको ये फंसेगा। तो इस क्वेश्चन को आपको कंप्लीट करना है, वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आप एग्जाम में जाएंगे तो यही से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो कंप्लीट आपको कर लेना है और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। चलिए चलिए यहाँ पे कह रहा है फ्रांस में किस शासन वंश की पूर्ण स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी। चलिए इसका सही आंसर आपको बताना है। आप अगर जानते हैं आंसर तो दे सकते हैं, नहीं जानते तो आपको प्रैक्टिस करते जाना और सभी को शेयर कर देना है और यही क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। चलिए रेगुलर आपका वीडियो अपलोड होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका तैयारी भी यहाँ पे होता है। चलिए दो का सही आंसर हो जाएगा यानी आर्य वंश, ऑप्शन जो है इसका बी सही आंसर हो जाएगा। चलिए बी नहीं होना चाहिए, बुर्बो वंश होना चाहिए, बुर्बो वंश। चलिए ऑप्शन इसका सी आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद तीन नंबर में मेजनी का संबंध किस संगठन से था? मेजनी का यानी कि संबंध जो था किस संगठन से था? लाल सेना से या कार्बोनरी से या फिलिप हेंटरिया से या डायट से? जल्दी बताइए इसका सही आंसर। तीन का सही आंसर हो जाएगा कार्बोनरी, ऑप्शन जो इसका बी आंसर हो जाएगा। आपको प्रैक्टिस करते जाना है मेरे डियर स्टूडेंट, और आपको जो है एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं छोड़ना है एग्जाम में, है ना। चलिए इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? जल्दी बताइए। इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन था? ऑस्ट्रेलिया था या प्रसा था, रूस था, इंग्लैंड था? जल्दी बताइए कौन था। चलिए चौथा का सही आंसर हो जाएगा यानी ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन जो इसका यानी सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं रेगुलर आपका वीडियो यहाँ पे अपलोड हो रहा है और सभी वीडियो को आपको देखना और तैयारी ढंग से करके जाना है, एक भी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव आपका नहीं छूटेगा, सब्जेक्टिव हम डाल दिए हैं। चलिए काउंट काबूर को विक्टर इमैनुएल ने किस पद पर नियुक्त किया? जल्दी बताइए किस पर, किस पद पर नियुक्त किया? चलिए पांच का सही आंसर आपका हो जाएगा यानी प्रधानमंत्री, ऑप्शन इसका सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? ये तो सभी जानते होंगे, नाविक, जमींदार, किसान, सिपाही। जल्दी बताइए। छह का सही आंसर हो जाएगा आपका नाविक, गैरीबाल्डी पेशे से नाविक था। ये क्वेश्चन आपको फाइनली एग्जाम में भी पूछा जाएगा। चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पे जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? इसका सही आंसर आपको बताना है। चलिए सात का सही आंसर बताइए। चलिए नेपोलियन बोनापार्ट, ऑप्शन इसका जो है यानी बी सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए जालवेरिन कैसी संस्था थी? जालवेरिन कैसी संस्था थी? जल्दी से बताइए, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा। जल्दी बताइए।
आठ का आंसर हो जाएगा व्यापारियों की, ऑप्शन जो इसका बी आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना, इसको छोड़िएगा मत। रक्त एवं लोह की नीति का अवलंबन किसने किया? जल्दी से बताइए इसका सही आंसर। चलिए नौ का सही आंसर हो जाएगा बिस्मार्क होना चाहिए, ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए कह रहा है कि फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? चलिए दस का सही आंसर हो जाएगा फ्रैंकफर्ट की संधि अठारह सौ इकहत्तर में हुआ था। क्या कब हुआ था? अठारह सौ इकहत्तर में, ऑप्शन जो इसका डी आंसर हो जाएगा। चलिए ग्यारह में यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? चलिए इसका ग्यारह का सही आंसर आपको बताना है। ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा यूनान, ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यही सब क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, है ना। नेप, नेपाल्स, नेपल्स की क्रांति कब हुई थी? नेपल्स की, नेपल्स की क्रांति कब हुई थी? चलिए जल्दी बताइए। बारह का सही आंसर आपका हो जाएगा। चलिए जल्दी बताइए बारह का आंसर अठारह सौ इक्कीस हो जाएगा, ऑप्शन इसका जो है यानी बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था। चलिए इसका तेरह नंबर का सही आंसर क्या हो जाएगा? इंग्लैंड में, ऑप्शन जो इसका डी आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको जो है तैयारी एकदम फास्ट करना है और कंप्लीट भी करना है। यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया, कब किया था? अठारह सौ छत्तीस में, अठारह सौ बत्तीस में, अठारह सौ बयालीस में, अठारह सौ तीस ईस्वी में। चलिए जल्दी से बताइए कौन ईस्वी में किया था। चौदह का इसका हो जाएगा यानी अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में, ऑप्शन जो इसका बी आंसर हो जाएगा। चलिए इसके ऐतिहासिक द्वंद्ववाद की व्याख्या किसने की? चलिए जल्दी बताइए किसने किया था। पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा यानी हिगेल, ऑप्शन जो इसका ए सही आंसर हो जाएगा, हिगेल ने किया था। चलिए इसके बाद यहाँ पे देख लीजिए सोलह का सही आंसर क्या हो जाएगा। चलिए एड्रियानोपुल की संधि कब हुई? जल्दी से बताइए। सोलह का आंसर हो जाएगा आपका अठारह सौ उनतीस ईस्वी, ऑप्शन जो इसका बी यानी आंसर होगा। चलिए इसके बाद देख लेते हैं एड्रियानोपुल की संधि किन दो देशों के बीच हुई? चलिए जल्दी से बताइए इसका सही आंसर। सत्रह का आंसर हो जाएगा तुर्की और रूस, ऑप्शन जो इसका यानी ए आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं सेडान का युद्ध किन के बीच हुआ? सेडान का युद्ध किन के बीच हुआ था? चलिए जल्दी से बताइए सेडान का युद्ध किन के बीच हुआ था? ऑस्ट्रेलिया और परसा, ब्रिटेन और फ्रांस, फ्रांस और परसा, परसा और रूस। चलिए जल्दी से बताइए। अठारह का सही आंसर हो जाएगा फ्रांस और परसा, ऑप्शन जो इसका यानी सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस देश का हंगरी पर पूर्ण आधिपत्य था? जल्दी से बताइए। फ्रांस का, ऑस्ट्रेलिया का, ब्रिटेन का, तुर्की का। चलिए उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन जो इसका बी आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया? पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया? रूस, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस। चलिए कौन सा आंसर हो जाएगा? चलिए रूस हो जाएगा, ऑप्शन जो इसका ए आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे सन अठारह सौ सत्तर में फ्रांस और परसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? जल्दी से बताइए फ्रांस और परसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था?
1870 में। चलिए जल्दी से बताइए। 21 का सही आंसर हो जाएगा सेडान में हुआ था, ऑप्शन जो है इसका यानी ए आंसर हो जाएगा। चलिए किस देश यानी कि किस युद्ध के बाद, किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? चलिए जल्दी से बताइए किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? जल्दी से बताइए। क्रीमिया का युद्ध, सेडेवा का युद्ध, प्रसा डेनमार्क का युद्ध, सेडान का युद्ध। चलिए जल्दी से बताइए। 22 का सही आंसर हो जाएगा सेडान का युद्ध, ऑप्शन जो इसका यानी डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? मेजनी और गैरीबाल्डी, विक्टर एमेनुएल, मुसोलिनी। जल्दी से बताइए इसका सही आंसर। तेईस का सही आंसर हो जाएगा मेजनी, ऑप्शन जो इसका यानी ए आंसर हो जाएगा। चलिए यूरोप का मरीज किसे कहा जाता था? चलिए जल्दी से 24 का सही आंसर बताइए। 24 का हो जाए तुर्की, है ना। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता था? तुर्की को। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे 25 नंबर में वियना कांग्रेस कब हुआ था? वियना कांग्रेस कब हुआ था? 1815 ईस्वी में, 1818 ईस्वी में, 1820 ईस्वी में, अठारह सौ चौरासी ईस्वी, अड़तालीस ईस्वी में। चलिए जल्दी से बताइए। ये जितने भी क्वेश्चन अभी आप देख रहे हैं आपको फाइनल एग्जाम Bihar board में भी पूछा जाएगा 100% गारंटी के साथ, इसलिए आपको दोनों फायदा हो जाएगा। चलिए 25 का सही आंसर आपको बताना है। 25 का हो जाएगा 1815 ईस्वी, ऑप्शन जो इसका यानी ए आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे 26 नंबर में कह रहा है कि जर्मनी के एकीकरण का प्रमुख यानी वास्तुकार कौन था? जल्दी से बताइए, जर्मनी के एकीकरण का प्रमुख वास्तुकार कौन था? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 26 का? चलिए जल्दी से बताइए, आप लोग जानते हैं तो। चलिए 26 का आंसर हो जाएगा बिस्मार्क, ऑप्शन जो इसका यानी डी आंसर हो जाएगा। फटाफट आप लोग जो है शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड सर्किल में। इटली के एकीकरण में निम्न में से किसका संबंध नहीं है? जल्दी से बताइए। मेजनी का, कावूर का, गैरीबाल्डी का, बिस्मार्क का, कौन सा हो जाएगा? 27 का सही आंसर आपका हो जाएगा बिस्मार्क, ऑप्शन जो इसका यानी ए सही आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे 1830 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ? चलिए जल्दी से बताइए किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ था 1830 की क्रांति के बाद। चलिए संघीय शासन व्यवस्था, संवैधानिक राजतंत्र, गणराज्य अधि अधिनायकवाद। चलिए जल्दी से बताइए। 28 का सही आंसर आपका हो जाएगा संवैधानिक राजतंत्र, ऑप्शन जो इसका यानी बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? जर्मनी के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी था? चलिए इसका आंसर बताइए। 29 का सही आंसर कहा जाए तो इसका बिस्मार्क, ऑप्शन जो इसका बी सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए 1871 में कौन सी संधि हुई थी? 1871 में कौन सी संधि हुई थी? फ्रैंकफर्ट की संधि, पेरिस की संधि, इनमें से कोई नहीं, वियना कांग्रेस की संधि। चलिए जल्दी से बताइए इसका। 30 का सही आंसर हो जाएगा फ्रैंकफर्ट की संधि, ऑप्शन जो इसका यानी ए सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे इटली के एकीकरण में निम्न में किसने योगदान किया था? जल्दी से बताइए।
इटली के एकीकरण में निम्न में किसने योगदान किया था? चलिए मैजनी, गैरीबाल्डी और इनमें से कोई नहीं, काउंट कावूर। चलिए जल्दी से बताइए, इकतीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी इनमें से सभी। ऑप्शन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। इसके बाद देख लेते हैं रॉबर्ट ओवन कहाँ का निवासी था? रॉबर्ट ओवन कहाँ का निवासी था? चलिए जल्दी से बताइए, रॉबर्ट ओवन कहाँ का निवासी था? फ्रांस का, जर्मनी का, ब्रिटेन का, ऑस्ट्रेलिया का। बत्तीस का सही आंसर कहा जाए तो ये आंसर हो जाएगा ब्रिटेन का। ऑप्शन जो इसका यानी सी सही आंसर हो जाएगा। रॉबर्ट ओवन कहाँ का निवासी था? ब्रिटेन का। ये क्वेश्चन आपको जो है पूछा भी गया है, ठीक है, और 2022 में पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन आपको जो है कंप्लीट करके एग्जाम देने जाना। और क्वेश्चन हम डालेंगे Social science का, ठीक है। ये तो पहला पार्ट हुआ ना ऑब्जेक्टिव का, और दूसरा पार्ट भी आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और पार्ट के लिए thank you, धन्यवाद।